नमस्कार दोस्तों, किरण स्टॉक threading में आपका स्वागत है। आज मैं आप लोग के लिए लेकर आई हूँ persistence company share, persistence systems limited, जो रेड लाइन में बंद हुआ, पैंतीस सौ आठ रुपया के रेट में बंद हुआ है। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ मैं बताने वाली हूँ सपोर्ट और रेजिस्टेंस और कंपनी के बारे में, ताकि आप इजी तरीके से शेयर में खरीदारी कर सकें। क्योंकि खरीदारी करने से पहले आप लोग को भी पता होना चाहिए कि शेयर कैसी है, खरीदारी करनी चाहिए, एंट्री करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए। एंड कंपनी के बारे में अब बात करते हैं। और हाँ, एक बात और, बेल आइकन घंटी ज़रूर दबाइएगा, ताकि जो भी मैं स्टॉक के बारे में वीडियो बनाऊंगी सबसे पहले आपके पास पहुंचेगा, ताकि आपको खरीदारी करने में सुविधा हो शेयर में। कंपनी की मार्केट कैप कितनी है? मार्केट कैप आप देख सकते हैं चौवन हज़ार करोड़ की मार्केट कैप है। करंट प्राइस आप को बताया ही कि कहाँ बंद हुआ, पैंतीस सौ आठ रुपया में। कंपनी ने हाई और लो क्या लगाई है? कंपनी ने हाई लगाई है चार हज़ार चार सौ नब्बे की, लो लगा कर आई है दो हज़ार एक सौ अड़सठ की। कंपनी प्रॉफिटेबल कंपनी है, अच्छी कंपनी है, डिविडेंट भी देती है। डिविडेंट क्या देती है? जीरो पॉइंट संतावन परसेंट की फेस वैल्यू पाँच रुपया की है। कंपनी की सेल्स की बात करते हैं, रेवेन्यू में कितनी ग्रोथ है तो देख लेते हैं क्या ग्रोथ है रेवेन्यू में। क्वार्टरली का आप मार्च 2024 का देख सकते हैं क्या है 2024 का। पहले तो दिसंबर, दिसंबर 2023 का आप देख सकते हैं क्या है क्वार्टरली का, जो रिजल्ट निकल करके आया है क्वार्टरली का मार्च का, और पहले तो दिसंबर का, दिसंबर का दो हज़ार चार सौ अंठानवे करोड़ की और इस बार दो हज़ार पाँच सौ इक्यानवे करोड़ की। क्वार्टरली का रेवेन्यू सेल्स तो बहुत अच्छा निकल कर आया है, तो यहाँ गिरावट क्यों है? आपको तो जानना ज़रूरी है कि गिरावट क्यों है। गिरावट इसलिए है कि थोड़ी सी मार्जिन में दिक्कत आई है। यहाँ नेट prophet भी देख लेते हैं, मार्जिन में दिक्कत है ये कोई बात नहीं है, होते रहता है इतना। नेट prophet क्या है 2024 का 315 करोड़ की, तो नेट prophet भी बहुत अच्छा है 2024 का। 2024 का ईपीएस में क्या है बीस पॉइंट सैंतालीस परसेंट की, तो ईपीएस भी बहुत अच्छा है।
ईयरली का सेल्स मैं देखूँ तो क्या ग्रोथ है ईयरली का, तो आप देख सकते हैं ईयरली दो हज़ार उन्नीस, दो हज़ार बीस, दो हज़ार इक्कीस आप देख सकते हैं। मैं जूम करके दिखा रही हूँ। मैं लास्ट 2024 का दिखाऊंगी कि रेवेन्यू क्या निकल कर आया है, नौ हज़ार आठ सौ बाईस करोड़ का। तो अच्छा रेवेन्यू है, ईयरली का भी ग्रोथ बहुत अच्छी है। तो अब आप जानना चाहेंगे कि आप portfolio में इस शेयर को add karna चाहेंगे कि नहीं चाहेंगे, तो मेरी अकॉर्डिंग, अकॉर्डिंग टू मी अपने portfolio में ये शेयर को add karna चाहिए, क्योंकि अच्छी कंपनी है, लार्ज कैप कंपनी है, आईटी सॉफ्टवेयर कंपनी है, अच्छी कंपनी है। कंपनी के अंदर मजबूती भी है, डिविडेंड भी देती है। जहाँ कंपनी के अंदर मजबूती होती है, सेल्स में ग्रोथ होता है, डिविडेंड भी मिलती है, ठीक है। कंपनी का promoters F I I, D I I, public, others कितनी शेयर होल्डिंग करके रखी है आप देख सकते हैं। 2024 में क्वार्टरली का इकतीस प्रमोटर्स का इकतीस पॉइंट जीरो दो परसेंट अच्छा शेयर होल्डिंग है, चौबीस पॉइंट छियानवे परसेंट, पच्चीस पॉइंट अट्ठासी परसेंट, सत्रह पॉइंट जीरो तीन परसेंट अच्छी शेयर होल्डिंग है। परसिस्टेंस अच्छी कंपनी है, बट आप लोग की मर्जी है, खरीदारी करेंगे नहीं करेंगे। बाकी आपका फाइनेंशियल एडवाइज़र होंगे जिनकी सलाह मशवरा भी ले सकते हैं कि परसिस्टेंस कैसी कंपनी है। मेरे अकॉर्डिंग तो ये बहुत अच्छी कंपनी है, मैं तो अपने portfolio में add करूँगी इस कंपनी को, कल ही करूँगी। अच्छी कंपनी है। यहाँ मैं आपको सपोर्ट और रेजिस्टेंस बताने वाली हूँ, इसके लिए आप कॉपी कलम निकाल लें ताकि आप इजी तरीके से हर गिरावट पर खरीदारी कर सकें। यहाँ मैं सपोर्ट बताने वाली हूँ परसिस्टेंस का, उसके लिए आपको सपोर्ट लिखना होगा ताकि आप इजी तरीके से खरीदारी कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए एक सपोर्ट था क्या अड़तीस सौ का, तो अड़तीस सौ का सपोर्ट था, तो आज के डेट में पैंतीस सौ आठ में अड़तीस सौ का सपोर्ट को तोड़कर पैंतीस सौ आठ में बंद हुआ है। तो अब आपका अगला सपोर्ट कौन-कौन सी होगी ये आप लिख लीजिए। तो अगला सपोर्ट आपका होगा पैंतीस सौ। मुझे नहीं पता है कि कल मार्केट कहाँ खुलेगी, बाय चांस कल हो सकता है कि सौ पॉइंट पचास पॉइंट बढ़कर ही खुल सकती है। तो मान कर चलिए आप अड़तीस सौ में ही खुलता है तो कुछ, ए, कुछ आप शेयर अड़तीस सौ में भी खरीदारी कर सकते हैं और गिरावट का वेट करें। कहाँ कहाँ सैंतीस सौ, ठीक है, छत्तीस सौ, छत्तीस सौ, पैंतीस सौ और लास्ट सपोर्ट आपका ये देख सकते हैं, स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। कुछ कुछ शेयर खरीदारी करते करते चौंतीस सौ के रेट में भी आप खरीदारी कर सकते हैं। चौंतीस सौ का स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। मेरे अकॉर्डिंग ये सपोर्ट टूटनी नहीं चाहिए, लेकिन माहौल जिस तरह का है टूट भी सकता है, टूटकर ये तीन हज़ार तक भी जा सकता है। तो चौंतीस तक सौ तक का आप खरीदारी कर सकते हैं, कोई बात नहीं। पचहत्तर परसेंट का पैसे से आप चौंतीस सौ तक का आप गिरावट में, हर गिरावट में खरीदारी कर सकते हैं। कुछ पैसे बचा कर रखती हूँ बड़े प्लेयर का दिमाग के अनुसार, छोटे प्लेयर को परेशान करने के लिए वो चौंतीस सौ का सपोर्ट को तोड़ भी सकते हैं। तो कुछ पैसे मैं बचा कर रखती हूँ ताकि मैं तीन हज़ार में भी खरीदारी कर सकूँ। और अगर ऊपर जाता है तो प्रॉफिट बुक करती हूँ। ऊपर नीचे के मूवमेंट से मैं प्रॉफिट बुक करती हूँ। share market में दो तरह से काम करते हैं, एक long term के, के व्यू से, एक शॉर्ट टर्म के व्यू से। तो मैं जैसा आ, मुझे लगता है कि पाँच हज़ार मुझे मिल रहा है, दो हज़ार मिल रहा है, उस तरह से मैं प्रॉफिट बुक कर लेती हूँ और अगला शेयर देखती हूँ कि कौन सा शेयर गिरावट में है, वो ख़रीदारी करती हूँ। मैं इस तरह से काम करती हूँ। बाकी आप लोग की मर्ज़ी, अगर आप लोग long term की होल्ड कर सकते हैं तो long term तक का भी आप सेल कर सकते हैं। तो शॉर्ट टर्म का निवेशक है वो ऊपर नीचे के मूवमेंट से भी पैसा कमा सकते हैं। अगर चौंतीस सौ तक का शेयर अगर आप खरीदारी कर लेते हैं तो ये सौ पाँच पचास पॉइंट की, सौ पॉइंट, डेढ़ सौ पॉइंट की, कभी कभी दो सौ पॉइंट का भी एक एक दिन में मूवमेंट दिखा देती है। तो आप का सेल करने का ये होगा पैंतीस सौ, छत्तीस सौ, सैंतीस सौ, ठीक है, अड़तीस सौ। वैसे कंपनी ने चार हज़ार चार सौ नब्बे का हाई लगाकर आ चुका है। अगर long term की होल्ड करते हैं तो चार हज़ार चार सौ नब्बे मन मतलब कि पाँच हज़ार तक का भी ये लेवल दिखा सकता है, क्योंकि कंपनी में बहुत मजबूती है, सालाना का क्वार्टरली के अच्छा रिजल्ट भी है। तो portfolio में ऐड कर सकते हैं, अच्छी कंपनी है। तो वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी लाइक शेयर करें। धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।